सुप्रीम कोट आज वोट की बदले नोट मामले में अपना फैसला सुनाएगी साथ दच्योग की सम्विधान पीट ने 1998 के फैसले पर पुनर विचार कर फैसला सुरक्षत रखा था सुप्रीम कोट की साथ जजों की सम्मिधान पीठ आज सदन में वोट के बदले नोट मामले में एहम फैसला सुनाएगी सुप्रीम कोट तैग करेगा कि सदन में वोट के लिए रिश्वत में शामिल सांसदों और विधायकों के खिलाब कानूनी कारवाई से छूट दी जाए या नहीं इस मामले में CGI D.Y. चंद्रचूड, जस्टिस A.S. बोपन्ना, जस्टिस M.M. सुंदरेश, जस्टिस P.S. नरसिमह, J.B. पार्दिवाला, जस्टिस संजय कुमार और जस्टिस मनोज मिश्रा की बैंच फैसला सुनाईगी 5 अक्टूबर 2023 को साथ जजों की संविधान पीठ ने दो दिनों की सुनवाई के बाद फैसला सुरक्षित रखा था संविधान पीठ को ये तैक करना है कि अगर सांसद या विधायक सदन में मतदान के लिए रिश्वत लेते हैं तो क्या तब भी उन पर मुकदमा नहीं चलेगा 1998 का नरसिमा राव फैसला सांसदों को मुकदमे में छूट देता है इस फैसले पर दोबारा विचार किया गया है सीजाई चंदरचूड के अगवाई वाली साथ जज़ों की बैंच ने ज्जारखन मुक्ती मोर्चा सांसदों के रिश्वत मामले में फैसले की नए सीरे से जांच की इसमें 1993 में राव सरकार के खिलाफ विश्वास प्रस्ताव के दोरान सांसदों ने कथित दोर पर किसी को हराने के लिए रिश्वत ले थी